तो हेलो डियर UPSC एस्पिरेंट, तो कैसे हैं आप? तो दोस्तों आप भी जो है हमारे कमेंट सेक्शन में बहुत सारे ऐसे सवाल आते हैं कि सर हम UPSC के लिए, जो हम UPSC एग्जाम के लिए, हम IAS एग्जाम के लिए जो हमारा जो बुक होता है, हमारा जो बुक होता है, जो हमारा एडवांस बुक होता है, चाहे वो एनसीईआरटी हो, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो एनसीईआरटी हो या तो एडवांस बुक हो, हम उसे पढ़ नहीं पाते हैं, हमारा कंप्लीट नहीं होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि आपको बुक को जो है कैसे आपको पढ़ना है, ताकि वो आपको रटने का भी जरूरत ना पड़े, ताकि वो आपको रटने का भी बार बार जरूरत ना पड़े और वो आपको जो है प्रॉपर याद भी हो जाए। ठीक है, तो हम इसी के बारे में आज चर्चा करेंगे, तो आप वीडियो में बने रहना। वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरूर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब आप UPSC की तैयारी करते हैं तब आपको जो है भाई UPSC में तो जब आप एडवांस बुक पढ़ते हो, एनसीईआरटी तो रही अपनी जगह, ठीक है, एनसीईआरटी के बारे में ही बताऊंगा। जब आप एडवांस बुक को पढ़ते हो तो कहीं ना कहीं पतला पतला तो रहता नहीं है, मोटे मोटे किताब रहते हैं, ठीक है। तो जब आप कोशिश करो कि मान के चलो आप एक चैप्टर को यदि आप पढ़ रहे हैं UPSC के लिए, मैं खास UPSC के लिए बता रहा हूं, ठीक है, तो जब आप चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो चैप्टर तो बड़ा रहता है, ठीक है, तब आप कोशिश करो जब फर्स्ट टाइम पढ़ो, क्योंकि देखो पहले ये बात सुनो, क्योंकि UPSC तो छह महीने से छह महीना, छह मंथ या आठ मंथ में नहीं निकलता, कम से कम इसमें डेढ़ साल, डेढ़ साल से दो साल तो लग ही जाते हैं UPSC निकालने में, ठीक है, डेढ़ साल से दो साल तो इसमें लग ही जाते हैं। तब आप कोशिश करो कि जब आपके पास चैप्टर हैं तो कोशिश करो एक बार जो है चैप्टर को पढ़ो। कैसे पढ़ो? धीरे धीरे पढ़ना है। एक ऐसे आपको पेंसिल लेना है, ठीक है, पेंसिल, आपको एक पेंसिल लेना है, ठीक है, पेंसिल से क्या करना है, ऐसे अंडरलाइन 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 करके पढ़ना है, ठीक है। पहले क्या करना है, अंडरलाइन करके पढ़ना है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक बार अंडरलाइन करके धीरे धीरे पढ़ लोगे। उसके बाद क्या करना है, जब एक दिन अंडरलाइन करके पढ़ लिया, जब नेक्स्ट दिन तुम्हारा आएगा, नेक्स्ट डे जब तुम्हारा आएगा तो कोशिश करो उसको स्पीड से पढ़ने का। तब आपको धीरे नहीं पढ़ना है, तब आपको स्पीडली पढ़ना है। देखना, तब आपको पूरा स्पीडली पढ़ना है, मतलब कि जो तुम पिछला दिन में उसको पढ़ने में डेढ़ घंटा लगाए थे, अब उसको तुम कोशिश करो जो है हाफ आवर में, यानी आधा घंटे में ही उसको नेक्स्ट दिन में खत्म करो, ठीक है, हो जाएगा। फिर तीसरा दिन कोशिश करो उसको 20 मिनट में स्पीड में पढ़ने का। फिर तीसरा दिन में कोशिश करो कि 15 मिनट में एकदम स्पीड से पढ़ करके वो खत्म होने चाहिए। ऐसा तुम डेली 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 पढ़ते जाओ और एक टाइम ऐसा आएगा देखना, जब तुम सब सब्जेक्ट ऐसे करने लगोगे तब देखना आपका जो है किताब जो है जब स्पीड पढ़ने लगोगे तब आपका जो है माइंड में वो जो है आपका जो माइंड में है जो वो किताब आपका छप जाएगा।
माइंड में किताब आपका छप जाएगा और आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कोशिश करो कि किताब को रटो नहीं, समझ के पढ़ो, बार बार पढ़ो, क्योंकि UPSC का एग्जाम है, पता ही है आपको एकदम बेसिक से पढ़ना है। और हम कोशिश करेंगे ज्यादा किताबों को नहीं, जिस किताब को हम हिस्ट्री में, अगर हम हिस्ट्री में, अगर हम हिस्ट्री में राम शरण शर्मा की किताब पढ़ रहे हैं, हम राम शरण शर्मा की किताब पढ़ रहे हैं, तो कोशिश करें उसी को बार बार रिवीजन करने का, ना कि अदर और बुक एक्स्ट्रा हम लेकर के आकर के अपना बोझ बढ़ा ले, ठीक है। तो आप ऐसे करो, आपको UPSC में सफलता एक दिन जरूर मिलेगी। वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।